तो भाई लोग क्याल चला यार आई होप हम सब बढ़िया होंगे तो गाईज यार आज किस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं पब जी मूबैल या बोलो भाई पीजियम के अंदर हम जब भी अपना नाम चेंज करते हैं तो कुछ इस तरीके की हमें जो वो तीन किसम की नेम चेंज करने में प्राबलम देखने को मिलती हैं जो कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रही हैं तो आज कि इस वीडियो के अंदर हम जो फास्ट वाली प्राबलम है इसको सॉल्व करने वाले हैं बट अगर आपके पास ये सेकेंड एंड थर्ड प्राबलम आ रही है तो इन इस वीडियो के अंदर हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं एंड ये प्रॉब्लम काफी लोगों के पास आ रही है जब भी वो अपना नाम चेंज करते हैं सो देखते हो यार आज की इस वीडियो को एंड तक एंड चैनल पर नहीं हो यहां पर मैं इवेंटरिक ओपन करता हूँ यहां पर मैं रिनेम कार्ड पर क्लिक करता हूँ इसके बाद मैं यूज वाले ओप्शन पर क्लिक करता हूँ यहां पर इंटर अपने नेम पर क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे जो मेरा नेम है वो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे यह मैं नेम जो है वो अपनी आईडी पे लगाना चाहता हूँ बट यहाँ पे जो यह नेम है वो नहीं एक्टिवेट हो रहा तो यहाँ पे आप देख सकते हो एंड उपर हमें एक notification आ जाती है कि आपका जो यह नेम है इसके अंदर कुछ अलग keyword है जो के फब जी accept नहीं कर पारा तो देख सकते हो यहाँ पे कुछ ज्यादा keyword मैंने टाइप नहीं किये बट simple से keyword है जो के आपको यहाँ पे screen पे नजर आ रहे हैं यहाँ पे अपना नाम जो है मैंने सिर्फ channel का नाम डाले हैं टू उस keyword ऐसे डाले हैं जो के एक simple stylish हैं जो के यहाँ पे यह जो है accept नहीं कर पारा तो इसका मतलब यह है कि यह जो symbol है इसकी वज़ा से ही हमारा name जो है वो change नहीं हो पारा तो इसके लिए आपको करना क्या पड यह जो के आप अपने name के अंदर जो symbol यूज़ कर रहे हो जो के आप stylish बनाने के लिए अपने name को यह जो वो कुछ keyword अलग यूज़ कर रहे हो तो वो PUBG गेम जो accept नहीं कर पारा है तो के अभी हम इस problem को solve करने का तरीका आपको बता देते हैं तो आपने करने क्या है simple सा यहाँ आपको एक option देखने को मिल रहा होगा तो आपने इस पे click करना है then यहाँ पे आपको एक rank option देखने को मिल जाएगा तो आपने इस पे click कर लेना है और उसके बाद guys यहाँ पे आपको जो भी conqueror player होंगे या जिनकी total ranking होगी या survival ranking होगी या उसके बाद kill ranking होगी या जो भी है तो यहाँ पर guys उनके जो name है वो यहाँ पर आपको शो हो रहे होंगे तो इन मेंसे जो भी आपको stylish name लगे आपने करने के उसका name copy कर लेना है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो भाई काफी O.P.O.P. किसम के name है और इसके अंदर कुछ लोगों ने symbols भी use कर रहे हैं तो यही symbols आप अपने name के अंदर use करोगे तो वो PUBG game accept कर लेगा क्योंकि यहाँ पे इनके अगर accept हो चुके हैं तो आपके भी accept हो जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो भाई इनमे से भाई ओपी किसम का नाम किसका है जिसका हम symbol जो अपनी name के अंदर use करें तो इनमे से भाई मुझे कोई अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पे हम season ranking के अंदर चलते हैं इनमे से देखते हैं कोई ओपी हमें यहाँ पे नाम मिल जाए तो यहाँ पे हमें एक name मिल चुका है तो यह वाला name है तो इसको करना है कि आपने इसकी simple सा profile पे open करना है यहाँ पे आप जैसे उसकी profile पे open करोगे तो उसके बाद guys यहाँ पे आपको उसकी ऊपर जो उसकी profile लगी हुई है जो उसका name है तो आपने इसको open कर लेना है और उसके name के साथ guys यहाँ पे आपको एक option देखने को मिल जाएगा यह copy करने वाला तो आपने इसका name है वो copy हो जाएगा अब आपने इसके name को आपने नाम कैसे बनना है वो यहाँ पे आपने देख लें आपने करना है के inventory के अंदर आ जाना है और उसके बाद अपने रिमें कार्ड पे कलिक करना है यहाँ पे उसका name आपने paste कर लेना है तो यहाँ पे आपने आपने नेम के अंदर keyword डाल रखे तो आपने वो वाले keyword उसको cut कर लेना है जो यहाँ पे आप अपना name के keyword डालना चाहते हो आपने यहाँ पे type कर लेना है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने आई सी एंड यहाँ पर हम लिख देते हैं पी यू बी जी एंड यहाँ पर हमने लिख लिख लिया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर हमने वाई टी लिख दिया है और उसके बाद हम जैसे ही ओके करेंगे त यहां पे मैं okay करता हूँ इसके बाद guys यहां पे हमें फिर से वही problem आ रही है so यहां पे मैं देख लेता हूँ के भाई problem किस चीज़ के अंदर हमें देखने को मिल रही है so यहां पे हम yt को बड़ा करके लिख देते हैं I think यहां पे ही हमें जो यह problem देखने को मिल रही है हो जाए तो अभी भी नहीं हो पारा तो ओकी यहाँ पे गाईज हमने अपना नेम जो कुछ ज्यादा ही स्टैलिश बना लिया है उसके बाद ओके करते हैं तो यहाँ पे गाईज आप देख सकते हो हमारा नाम यहाँ पे चेंज हो चुका है और ओपी नेम यहाँ पे हमारा जो हो चेंज हो चुका है जो के यहाँ पे आप देख सकते हो इसके अंदर हमने सिंबल भी यूज कर लिये हैं तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो हमारा नेम जो हो चेंज हो चुका है तो आपने गाईज ट्राइ करता रहना है आपका नेम जो वो चेंज हो जाएगा और कुछ ऐसे सिंबल्स हैं जो कि अब अपडेट के अंदर पबजी एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है तो आइ थिंग आइस माने आपको अच्छे तरीके से गाइड करके बता जिया होगे कि यार इस प्रॉबलम को किस तरीके से सॉल्ल किया जाता है तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिलाल तक के लिए अल्ला हाफीज